गुड मॉर्निंग एवरिवन वेलकम टू दा आवशेनल आईएस ग्रूप आफ इस्कूल स्टुडेंट्स कल की वीडियो में हमने आपको चैप्टर 4 के हाड़ वर्ड और एक्टिविटी के बारे में बताया था आज की वीडियो हम उसके आगे की बारे में बताएंगे कि उसके आगे आगे आपको क्या करना है उसके बाद में आपको क्या करना है next page यानि turn करना है पेस को turn करना है turn करने के बाद में आप देखिए क्या करना है center पे heading डालें center पे heading डालें, क्या heading डालें है सब्दार्थ, सब्दार्थ मतलब सब्दो का अर्थ, कुछ सब्द है से इनका कोई अर्थ हो यानि इनका कोई मतलब हो तो हेडिंग आलेंगे सब्दार्थ आईए देखते हैं आपका फर्स्ट वर्ड मिनिंग क्या है अक्सर अक्सर प्राया यकीन यकीन विश्वास यात्रा सफर यात्रा सफर चालक वाहन चलाने वाला जहाजी पानी के जहाज पर काम करने वाला अभिनेता अभिने करने वाला अजनबी अंजान इरादा इच्छा गवाना खोना इंसान मानव अच्छंभा आश्चर या अच्छंभा आश्चर या ना लिसन टू में एवर्वन वन्स अगेंड फिर से देखे एक बार सेंटर पे आपको सब्दार्थ हेडिंग डालने हैं उसके बार में आपको वर्ड में लिखने हैं लिसन टू में एवर्वन वेरी केरफली बहुत इनिट अन्ट लिखना है कोई भी पूर राइटिंग नहीं उस करेगा तो सबसे पहरे देखे अकसर प्राया यकीन विश्वास यात्रा सफर चालक वाहन चलाने वाला यानि गाड़ियां जो चलाता है उसे क्या कहते हैं चालक कहते हैं तो ज़र वाहन चलाने वाला जहाजी पानी के जहाज पर काम करने वाला अभिनेता अभिनेता अभिने करने वाला अजनबी अजनबी अंजान अंजान इरादा इच्छा इरादा इच्छा गवाना गवाना यानि खोना जैसे किसी चीछ को क्या करते खो देते तो उसे गवान दिया मैंने उसको तो क्या बोलते खो जाती है यानि खो जाना उसका खोना इंशान मानव यानि मनुश्य अचमभा आस्चर्य अचमभा आस्चर्य तो लिसन टू में अवरिवन ये आपकी word meaning कितनी ही है और word meaning complete हो गई है उसके बाद में आपको क्या करना है word meaning के बाद में क्या आता है question answer आते है तो सबसे पहले मैंने आपको क्या करा है था activity कराई थी chapter thought और hard word कराई थी और फिर मैंने क्या करा है word meaning अब word meaning के आगे आपको क्या करना है question answer लिखना है तो question answer किस तरह से लिखना है आए देखते है word meaning के आगे आपको क्या करना है अगर आपका page है यानि पेज एक्स्ट्रा है तो आप क्या करेंगे सेंटर पे हेडिंग डालेंगे प्रश्ण उत्तर सेंटर पे हेडिंग डालेंगे क्या हेडिंग डालेंगे प्रश्ण उत्तर और अब फिर उसके बाद में क्या करेंगे आप प्रश्ण लिखेंगे क्या करेंगे प्रेस्ट न लिखेंगे तो आपका प्रेस्ट नमबर वन है शंटिंग क्या होता है शंटिंग क्या होता है चैप्टर में बताया भी गया था और आपका कोशन भी है तो आई आप सभी को आंसर भी आता होगा आता होगा ना फिर भी हम आपको आंसर चलिए बता रहे हैं दिखिए इंजन या इंजन या इंजन या ट्रेन के डिबों की साफ सफाई को या साफ सफाई के साफ सफाई के काम को शटिंग कहते हैं शटिंग कहते हैं शटिंग कहते हैं इंजन या ट्रेन के डिबों की साफ सफाई के काम को शटिंग कहते हैं तो यह आपका फर्स्ट कॉष्चन का फर्स्ट आंसर कम्परी्ट हो जाएगा तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना है आपको वर्ड मीनिंग और वन कोश्चन आंसर इसकी आगे की question answer और जो भी आगे का कार्य हो हम आपको next वीडियो में बताएंगे I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरह से word meaning और question answer को करना है किस तरह से लिखना है अगर आपको इस वीडियो से लेटिट कोई भी problem है तो आप नीचे दें comment box में पूछ सकते हैं thank you have a nice day